हेलो फ्रेंड्स कैसे हो अप लोग चलिए आज कुछ दिखाता हूं अप लोग को वेल्कम टो मैं आटिक चैनल यह काम आप लोग ने देखा होगा रेसेंट अपलोड़ेड वीडियोज मैं एक बढ़ जाके देख लीजी यह मूरल मेकिंग प्रॉशिश मैंने दिखाया प्रीज एक बढ़ देख लीजी आज आप लोग को दिखाऊंगा फाइबर ग्लास ओल्डिंग प्रॉशिश यह फाइबर ग्लास आज का टाइम पेश सबसे जादा शस्ता भी है फास्ट भी है और इसी तरीका से इसको काम कर शकते बहुत अच्छा मिट्रियल है तो इसका प्रॉशिश जो है आप लोग को यह वीडियो ध्यान से देखना पड़ेगा स्कीप मत किजिए जितना डीटेल हो जाए उतना डीटेल करके इस वीडियो में पताने बला हूँ क्या इसका कौन सा केमिकेल है क्या है कित कैसे बिलाना है इसका प्रॉशिश क्या है तब लोग प्लीज पूरा वीडियो को अच्छा शित्यान से देखिए जैसा यहां पे वैक्स पॉल यह वैक्स पॉल एक पॉलीस का हिसाब से हम लोग यूज़ करते यह पेंट सॉप कुछ हाडवर्ड सॉप में भी मिल जाएगा इसको वॉडर मतलब जहां पे प्लाई सर्फेस है यहां पे लगा रहा हूं मतलब आपको रिलीफ होना चाहिए यह वैदर ठीक नहीं है मतलब ऐसे तो मौसम अच्छा है लेकिन फाइबर वर्ड के लिए धूप होना जोरूरी है थोड़ा टेंपरेचर होता है तो अच्छा है तो चलिए यह पूरा के पूरा बॉर्डर में आपको यह वैक्स पॉल लगाना है नहीं तो यह फ्लाई पेश में चिपक जाएगा और आपका काम खरब करेगा और मिट्टी में क्या करें स्रेप केरोशीन वायल आप हलका एकदम बहुत हलका इसको छीटा लगाए यह स्प्रेड कर दीजिए यहाँ पर ज्यादा नहीं होना चाहिए मतलब बहुत ही मिनिमम यह देखिए हलका आटमेटिकली स्प्रेड हो जाता है ठीक है ना तो चलिए दो केमिकल यह देखिए रेडी करके रखा है दो बाल्टी है इसमें रेजिन, कोबल्ट, फ्रेंच उक रेजिन मिलाया रेजिन का इसमें शर्प कुबल्ट मिला लिया और फ्रेंच उकर यहाँ जो है दो नंबर इसमें शरेव कोबल्ट मिला हुहłe है ठीक है न तो दोनो केमिकल पासपास हो यह है हारडन, जब काम करेंगे यह हारडन, ड़लेंगे रेशियो का ही सबसे तो चलिए पहले फास्ट लियृर स् एक लिटर पे 10 ml ठीक है तो इस रेशियो का आप डाउन हो सकता है वैदर का हिशाब से काम का हिशाब से कि अपको यह पहले टेस्ट करके लेना चाहिए हलका छोटा क्यमिकल मिट्रियाल लेकर उसको मिला के पहले टेस्ट कर लीज़े कितना टाइम तक इसको टाइट होने में टाइम लग रहा है ठीक है और यह देखिए अच्छा से घूलना चाहिए गुलने का बाद हलका swap brass ले लीजिए और layer देना start किजिए यहां पे देखिए हलक हलका brass से पूरा के पूरा तो इसमें क्या होगा आपका जो थीकनेश है जो fiber का layer का जो थीकनेश है यह बड़ा बड़ होगा और ऐसे उपर से पूरा डाल देंगे तो क्या होगा फिर से इधर से उधर इधर से उधर करना पड़ेगा material को लेकर जल्दी tight हो जाएगा तो वह भी मुश्किल है जो चोटा चोटा texture है इसमें नहीं जाएगा तो इसलिए मैं suggest करूँगा जे ब्रास से धीरे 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 आप एक side से काम स्टार्ट कीजिए material थोड़ा कम करके लीजिए तक कि tight ना हो जाए वस्टेज ना हो जाए या पिट फ्रेंशोक का quantity रेजिन में कितना मिलाना है यह आपको काम का उपरटी paint करेगा कितना मोटा करना है thickness है ना ज्यादा detail काम होगा तो उसमें पतला करना चाहिए relief ज्यादा है तो उसमें ज्यादा पतला करेंगे तो क्या होगा गड़ा में आपका ज्यादा गिर जाएगा है ना इसलिए यह जैसा relief ज्यादा है यहाँ पर गनेश का एडिया में तो इसमें आप जुरूरी होगा तो थुरा पतला भी कर शकते क्योंकि इसमें design detailing भी ज्यादा है है ना तो ऐसा करके आपको देखना है जो quantity thickness कैसा होना चाहिए ठीक है ना जो फास्ट लियर होने का बात आपको सुकने के लिए time देना है और उसके बाद second layer स्टार्ट करना है second layer में आप थोड़ा thickness बरा सकते मतलब फ्रेंच चॉक थोड़ा add कर सकते अभी देखी जो ज्यादा relief है उस area में आपको लगाना है क्योंकि वहाँ पे material कम हो गया और plane surface जहाँ पे गड़ा है वहाँ पे तो material थोड़ा ज्यादा रहा गया तो जहाँ पे relief area है वहाँ पे ध्यान से कोटिंग कर दीजिए तो अभी second layer भी आपका सुक जाए एकदम tight हो जाए उसके बाद third layer मतलब matting करना है यह है fiber mat इसको छोटा-छोटा टुकड़ा में cutting कर लीजिए चोटा टुकड़ा इसे लिए क्योंकि detailing है ups and downs है तो यह बड़ा piece बड़ा seat एक शाथ लगा देंगे तो आपका matting करना अच्छा नहीं होगा और अंदर में bubbles रह जाएगा तो देखिए यहाँ पे matting बिठाने का जहाँ पे plain surface है बड़ा-बड़ा seat आप लगा शकते जहाँ पे depth है design है वह पे चोटा चोटा टुकड़ा लगाई है तो पहले पूरा के पूरा बिछा लेता हूं बड़ा तो लगाँ अभी जो है यह रेजिंट और कोबाल मिला हुआ जो मिट्रियाल है इसको सरफ हार्डनर मिला के अभी मैटिंग करेंगे ठीक है इसमें फ्रेंच चॉक नहीं मिला है तो इसको देखिए ये काम भी बहुत ध्यान से करना पड़ेगा क्योंकि इसमें अंदर में मतलब जो फास्ट एन सेकेंड लेयर का बीच में और ये मैटिंग का बीच में आपका गैप ने रहना चाहिए तो ये जो बाबल से ये खरब करता है तो इसलिए आपका पूरा एरिय एक साइट से ध्यान से इसको बिठाना है तो ब्राज से अच्छा करके प्रेस करके करके आप लेयर लगाई है ये मैटिंग का लेयर आप अपना काम का हिशाब से थिकनेश जो जैसा जुरूरी है उसी साब से दो कोट अप लगा शकते मैट भी आप 300-600 जैसे तो थिकनेश जितना होगा वोशी शाब से भी काम ज्यादा कर सकते है तो पूरा के पूरा बॉर्डर आप देख लीजी कहीं पर छूट ना जाए क्योंकि यह हॉलो रह जाएगा तो आपका मोल्ड और कास्टिंग जो भी है फाइबर का जो सीट है यह अच्छा नहीं बनेगा तिसलिए आपको पूरा चारो साइट देखना है ठीक है अभी क्या पूरा चारो साइट बॉर्डर काटके दृप्स उसके बाद आप चारो साइट बॉर्डर काटके इसको निकाल लीजिए मिट्टी को हटा दीजिए फूरा एकदम साप सुत्रा करके यह देखिए हमरा मोल्ड रेडी है ठीक है न तो जैसे भी चोटा मोटा काटिंग करना है उसको काटके घीस के आपका मोल्ड रेडी है कास मेरा आट्टिक चैनल पर जाकर सबस्क्राइब बटन प्रेश कर दीजिए और साइड में बैल आइकशन पान रेकिया और बेपक ह्याद कर दीजिए और अल वीडियोज आप एंजाई किजिए मेरा चैनल पर धाकel धा sweeping को